तो आप सबकी कमेंट थी कि मैं मेरा नया मशीन में कुछ बना के दिखाऊं, तो ठीक है फ्रेंड्स, आप सबकी कमेंट मैं पूरी करने वाली हूं। और हाँ फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? होप करती हूँ आप सब बढ़िया हैं। कमेंट में ज़रूर बताना आप सब कैसे हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया है हमारा नया मशीन और यहाँ पे देखिए ये कपड़ा ले लिया है और मैं आपको स्टार्टर बता रही थी। और इस मशीन का जो फ़ायदा है, कहीं पे भी हम स्टिच कर सकते हैं, बालकनी में, आंगन में, कहीं पे भी हमें स्टिच करना है, कहीं पे जाना है, साथ में भी ले जा सकते हैं। यहाँ पे फोम लिया है, नॉन वन लिया है, इसे ऐसे स्टिच किया, देख लीजिए। उसके बाद ना आप यहाँ से सीधा सीधा स्टिच करें, सीधी सीधी लाइनें करें। देखिए इस तरीके से बहुत ही अच्छे से मोटा कपड़ा है, कोई भी कपड़ा है उसमें स्टिच होता है। तो इसमें मैं आपको एक बड़ा सा ट्रैवल बैग या फिर ब्लैंकेट ऑर्गेनाइज़र कहेंगे, जो भी बहुत तरीके से आप इसे यूज़ कर सको ऐसा बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले ऐसे सीधी सीधी लाइनें कर लेंगे और आप देख सकते हैं कितना ईजीली चल रहा है। और नेक्स्ट वीडियो में आप बोलेंगे ऐसी मैं diy ज़रूर से इस मशीन में बनाऊंगी और आपको बताऊंगी। जैसे हम इसमें एम्ब्रॉयडरी कर सकते हैं तो हम डिज़ाइनर पिल्लो, कुर्ती सब कुछ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें पिको वगैरह भी होता है और बहुत सारी एम्ब्रॉयडरी की डिज़ाइन भी होती है। तो बारी बारी से हम इसमें सब कुछ सीखते जाएंगे और करते जाएंगे। आप देख लीजिए ऐसे ऐसे हम गैप छोड़ते जा रहे हैं और लाइनें करते जा रहे हैं। और आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मुझे मेरी कमेंट जो है वो रेड हार्ट से ज़रूर से भर देना। तब देख सकते हैं मैंने ये पूरा क्विल्ट करके रेडी कर लिया है। यहाँ पे 35 इंचेस इसकी लंबाई है और 17 इंचेस इसकी चौड़ाई है। यहाँ पे मैंने 13 इंचेस पे दोनों साइड से मार्क करके एक लाइन रेडी की है, देखिए। और सेंटर में है 10 इंचेस। देखिए यहाँ पे से यहाँ तक का हमें नाप लेके एक बॉर्डर बनाना है। तो बॉर्डर भी मैंने ये देखिए ये कट कर लिया है और हमने ये देखिए 1 इंचेस कम कट किया है। तो वो बॉर्डर जो है वो हमारा वो 9 इंचेस है उसकी चौड़ाई। और यहाँ पे हमारा जो मेन पार्ट था उसमें हम 14 इंचेस के बेल्ट अटैच करेंगे। दोनों साइड से मैंने 4 फिंगर की जगह छोड़ी है, आप 4 इंचेस की या 5 इंचेस की जगह छोड़ते हुए अटैच करें। और इस मशीन में कटर भी है तो हम इजीली स्टिच करके कट भी कर सकते हैं। वैसे मेरा जो जैक का मशीन है वो भी, उसमें भी कटर था और अभी ना मैंने इसे रिपेयरिंग में दिया था तो कहीं गुम गया नहीं, तो उसमें भी कटर आया था। अब दोनों साइड हमने बेल्ट अटैच किए। अब आती है बारी बॉर्डर की। तो ये रहा हमारा बॉर्डर।
जिसकी टू फिंगर की जगह छोड़ते हुए अटैच करना है हमें। अब आप बोलोगे कि नेहा यार तुमने इसकी चौड़ाई बताई नाइन इंचेस है और लंबाई नहीं बताई, तो लंबाई इसकी है फोर्टी टू इंचेस। और अब हम यहाँ पे फोर्टी टू इंचेस की जिप लेंगे और इसे ऐसे अटैच करेंगे। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से आपको अटैच करते जाना है। देखिए बालकनी में धूप आ रही थी तो वापस से मैं आ गई हूँ रूम में, और रूम में अब हो रहा है मेरा वीडियो। तो आप लोगों को पता है ये जब बनाती हूँ तो बीच में मुझे भी बहुत सारे काम आते हैं। आप कुछ काम लेते होगे तो बीच में दूसरे काम आते भी होंगे ना आपको भी। तो ऐसे ही देखिए मैं बनाते बनाते खाना बनाने चली गई थी, उसके बाद ये वापस से रूम में आके बना रही हूँ। अब हमने जिप ले ली, जिप को अटैच किया, टॉप स्टिच कर ली। अब नीचे का जो पार्ट है उसके साथ जोड़ लेंगे। अब यहाँ पे टॉप स्टिच करेंगे। देखिए टॉप स्टिच भी हो गई, हमने रनर भी डाल दिया है। अब ना ये जो टेन इंचेस का मार्क था वहाँ पे हमें इसे अटैच करना है। और नाइन इंचेस क्यों लिया था इसकी चौड़ाई, तो क्योंकि हम जिप अटैच करेंगे तो वन इंचेस बढ़ जाता है। अब देखिए हमने ये सेंटर से अटैच करते हुए पूरे राउंड में आपको ऐसे अटैच करते जाना है। देखिए कुछ इस तरीके से घुमाते हुए जाना है। पहले हमने सेंटर में अटैच किया, फिर इस तरीके से अब हम इसे ऐसे घुमाएंगे और फिर यहाँ तक जहाँ पे दूसरा मार्क है वहाँ तक जाएंगे और फिर से हमें इसे नीचे का जो पार्ट है उसके साथ जोड़ने के लिए ऐसे इसे घुमाना होगा और इसके ऊपर स्टिच करते जाना है। तो आप देख सकते हैं इसमें इजीली हम स्टिच कर सकते हैं कोई भी बड़ी bag, travel bag, designer kurti, frock, designer party wear, छोटी मोटी जो बैग आती है जिसमें आपको डिज़ाइन करनी होती है वो भी आप कर सकते हैं। तो पूरे राउंड में आप देख सकते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक हमने पूरे में स्टिच किया। अब बारी आती है कवर सिलाई की। तो ऐसे स्ट्रिप को फोल्ड करते हुए जैसे हम रेगुलर करते हैं उस तरीके से हमें करना है। ये वेस्ट स्ट्रिप है उसे लेनी है और स्टिच करते जाना है उसके ऊपर। और यहाँ पे मैं आपको जिग जैग करना भी बता रही हूँ कि आप इसके ऊपर जिग जैग भी कर सकते हैं। अब टू नंबर पे हम सिंपल सिलाई कर सकते हैं और थ्री नंबर पे ये जिग जैग आ जाएगी। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे पूरे में हमने स्टिच कर लिया। अब हम इसे ओपन करेंगे तो ये बहुत बहुत जगह वाला ट्रैवल बैग है। आप कपड़े वगैरह भी ले जा सकती हैं या फिर आप इसमें ब्लैंकेट डबल बेड का रख सकती हैं। ये बहुत बड़ी, अभी भी इसमें जगह है इतने सारे कपड़े रखने के बाद। तो आइडिया कैसा लगा कमेंट करके बताना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत।